Subscribe is for official channel and press the bell button Thank You Hello Everyone, Welcome back to my YouTube Channel आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Copyright Match Tool होता क्या है और Copyright Match Tool को यूज कैसे करते हैं आज के इस वीडियो में हम आपको पूरी क्लियर तरीके से यही बताने वाले हैं कि Copyright Match Tool को यूज कैसे करते हैं और Copyright Match Tool के फायदे कितने है सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर हमने कोई वीडियो अपलोड किया वो हमारी खुद की ओरिजिनल वीडियो है हम उसके आउनर हैं तो हमने किसी वीडियो को अपलोड किया और वो वीडियो वाइरल हो गए उसमें अच्छे खासे वीडियो आ गए तो क्या होता है कुछ लोग आके हमारे उस वीडियो को चोरी करके अपने चैनल पे अपलोड करते हैं ताकि हमारी वीडियो वाइरल हो और वीडियो आएं तो इस टूल्स में क्या होता है इस कॉपी डाइट टूल्स में हमें ये पता चल जाता है कि हमारी वीडियो कौन सा बंदा यूज कर रहा है अपने चैनल पे कितने बंदे अपने चैनल पे यूज कर रहे हैं और उस वीडियो पे कितने वीडियो आए हैं और उस चैनल का नाम क्या है चैनल के नाम के साथ साही डिटेल आजाएगे, दो चली वीडियों स्टार्ट करते हैं हाँ, तो वीडियों स्टार्ट करते हैं सबस्टे पहले हम अपने Chrome ब्राउजर से YouTube बीटा इस्टूडियों को कर लेंगे Open, ठीक है? जब हम open कर लेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीका interface खुल के आ जाएगा तो आप देख सकते हैं monetization के ठीक उपर हमें हमारे को एक C का shine दिख रहा है C का sign means copyright tools ठीक है पहले क्या था कि हमारे 1 lakh subscriber होने के बाद हमारे को ये provide किरा जाता था ये match tool provide कराया जाता था लेकिन अब क्या है कि हमारा 3 के या 4 के प्लस हो जाते है subscriber तो हमारे को ये YouTube के तरफ से provide करा दिया जाता है अब बात करते हैं इसके फायदे क्या है माल लीजिए कि अगर हमारी वीडियों कोई और अपने चैनल पे अप्रोड करता है तो उसकी साय डिटेल हमारे सामने आ जाती है और हम उसको copyright claim और उसको removal request दे सकते हैं तो चलिए copyright match tool में चलते हैं और देखते हैं क्या हमारी वीडियों कोई अपने चैनल पे अप्लोड करा है या नहीं करा है तो अपने copyright match tool को open कर लेते हैं ठीक है हमने अपने copyright match tool को open कर लिया है और यहां पर साब साब लिखा है नाइस वर्ड यू आर आल काट अप ठीक है इसके अंदर गद हमारे को चार तरह के आईकोन मिलते हैं एक तो matches का हो गया ठीक है एक तो हो गया removal request एक हो गया message एक हो गया achieve ठीक है तो matches क्या होता है कि अगर हमारी वीडियो कोई और अपने चैनल पर upload कर रखा है ठीक है तो क्या होता है कि उसकी side detail हमारे यहां पर आ जाएगी ठीक है और जब आने के बाद हम उसको यहां से request कर सकते हैं कि भाईया मेरे जो removal request मैं को कर रहा हूँ आप मेरे इस वीडियो को delete कर दो यह मेरा original content है मैं इसका honor हूँ ठीक है आप यहां से email message कर सकते हैं हाला कि अभी हमारे पास जो है कोई भी matches नहीं आया हमारी वीडियो किसी ने upload नहीं किया है इस वज़े से मैं आपको detail में समझाओंगा डिटेल में समझाओंगा screenshot लेके screenshot में मैं आपको बताऊंगा screenshot में आपको बताऊंगा कि अगर हमारी वीडियो कोई आपने चैनल पर upload करता है तो उसको कोई से copyright claim दे सकते हैं और उसकी सारी detailing कैसे आप ले सकते हैं तो चलिए screenshot में यह रहा screenshot ठीक है अगर आपका वीडियो भी कोई अपने चैनल पर upload करता है तो by default सारे detail यहां पर आ जाती है उसका नाम ठीक है उसके वीडियो पर कितने वीउस हैं किस डेट में उसने अपलोड किया और उसके चैनल का नाम सारा detail आपके सामने आ जाईए आप यहां तो copyright claim दे सकते हैं आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें साथी साथ बेल बड़न को भी चरूँ दबाएं